जहिंद नमस्कार दोस्तों मैं विराड चोदरी दोस्तों आज का यह जो वीडियो मेरा बहुत ही आपके लिए फाइदेमंद होगा आप सभी के लिए यह फाइदेमंद होगा क्योंकि आज को मैंने वीडियो बनाया यह बनाया सीन पेन कि जितने मेरे भाई चोटे या गल्स अब बहुत है आरमी ऑश जीडिया किसी भी फोर्स के डेली रणिंग करते हैं वे फीजिगल एकसाइज करते हैं उसके बाद में होता क्या आगि उनके पेरों में शीन पेन शूरू हो जाता है जिनके शीन पेन अब नहीं हो रहा है तो यह वीडियो उनके लिए ब्यार आप पता है कि एक बार सीन पेन आपका शुरू हो गया तो रुकने का नाम नहीं लेता है फिर आपके साथ लगाता होता है सीन पेन ज्यादा तर जो लोगों को था इस परकार से होता है कि आप जब जैसे सुबह उठते हो या रहने ग्राउंड में जाते हो तो तब तक आपके सीन सीन पेन होता रहीड आपको चलने नहीं देगा और ये सीन पेन ट्रेंग की आप जो कोई बहु बंदा गार्य के शिरत भी दोरां कि अ बेट करता है मतलब आप सुबह बेट से उठकर एक कदम नहीं चलपा होगे इतना दर्द होगा सीन पेन का मेन बेसिक जो प्रोब्लम है कैसे शुरू होती है कि आपको जितना सी ठंडा रहेगा उतना वह सुबह उठके आपको चलने में तकलिफ देगा जैसे आप रणिंग कर आपको से बसे करेग नहीं होती है इसमें होता क्या सिन पेन, बोलतא कि इसको है मैं ऐतली हल्की हलखे हल्की हलकी हल्की जैसे छोड़ का इस होटा दोस्तो है अ यह जैसे आप रण्ने करते हो ड्रीली गाओं लयां कहीं पे बिया रोड पर तो उस पे रर्निंग करने पर आपका पेर कभी इ Christmas thunder परता है कभी इदर परता है रोड पու है तो कि आपका पेर आप लगएगी दोस्तों तो उपमाइन वेग हाटी तक जाएगी तक दर्द पहुंच वाती दोस्तों इसमें होता है जो मेन इसका रिजन है कि शुरू कैसे होता है एक तो जिस आप ग्राउड में रणिंग करते हो अगर ग्राउड में खड़े या टेड़ी मेडी अगर वोड़ है तो इसमें पैर आपका ऐसे ऐसे पढ़ता रहेगा तो जब अब शुरू सुरू में आपको पता नहीं चलेगा उसका कि यह मेरे को दर्द हो रहा है नहीं हो रहा हुँ धीरे-धीरे-धीरे करेक करता रहेगा और वह आके जागे आपके लिए बहुत बड़ी प्रोब्लम हो जाएगी अगर आप तैयारी कर रहे हो तो भी आपको आगे ज इसके बारे में वीडियो बनाया है और पेट की चरबी कम कैसे हो इसके बारे मनाया और इस वीडियो में आपको एक खास बात और बताने वाला हूं कि जो ऐसा सी जिडी के तुरू आप जब लग जाते हो इसके बाद में अंदर मतलब डिपार्मेंटली जो परमोशन के करते हैं इसका यह रिजन आपकी रोड पर दोड़ना लौंग रनिंग करोंग फ़लेट पारेगा पडेगा अगर आप रोड पर दोड़ोगे तो उसके दिरे दिरे इस प्रकार जैसे प्रकार जिसे चोट लगए तो हड़ी में पराबर चोट लगती रहीगी तुसके दिरे यो कि नहीं जहीं किउम साथ है यो फे Всем कंट और सिबो жд कर हैं डrang बीद लेकिन क्ट परते हैं डेपर ज़िया के क्टे करती ऐसे मेज दो एक हug में लेकिन बड़ा चेरह हो चाह् theor हुआ जबाद आप कर देग तो खख़ पूर्टि सबस्किते हैं होती है तो इसलिए उनके दर्ड होने के चांसे बहुत कम होते हैं लेकिन जो चीजों में लेकिन जो चीजों में वह आप खाते ही कि अब जैसे आपको में सिधा से उद्राइब कि सबस्यादा अगर के बात करो अगर आप दूद्ध प्यों बख्री का बख्री का अगर आप दूद्ध पिते तो आपके सेरी में बहुत बड़िया केल्सम बना रहेगा अगर किसी का सुरुवाती डर्द है या नॉर्मल दर्द हो रहा है या जोगिंग के टाइम या इस्प्रेंट के टाइम हो रहा है अगर आप अंडा खा सकते हो तो अंडे का उप्र जो आवरन होता है वाइट वाला वह खाईए डेली रेगुलर्ट दो तीन अंडे सुबए दो तीन अंडे साम को जब भी फिजिकल एक्साइज गरते हो उसके बात में तो उसको खाने से आपके शरील में क्या होगा के लसी अगर आप फिजिकल कोई एक्साइज करते हो तो अंकुरित चने आपको अमेशा खाने और अंकुरित मूंग यह आपको अमेशा खाने साथ में सोया बीन के बीज इनको रात को आप भिगा कर रख दो पाने में और सुबह पिजिकल एक्साइज होने के बाद में यह जरूर क्योंकि ने प्रोटीन की मातर अच्छी होती है और साथ में आपका केलशियम की डायट चलती रहेगी जैसे अंडा हो गया बकरी का दूद हो गया सेंग हो गया तो इनसे भी आपके सिर्व में केलसियम चल्दी बनेगा दोस्तों इसके अलावा हाश बात को अनजीर आप सभ बूद में अगर दूद हो सके तो दूद में गरम दूद करना एक गिलास यादा हि तना आपके पास है उतना गरम डूद करना है इसमें रात बिगो दूद को रिखह Linda को स्वबध ंजीर को पिते उसमें मिक्स करके अंजीर खा ले pena और दूस午 को पी लेना उससे आप देखना आपके शरीर में एक अलग सी उड़ जाएगी आप ये करना केवल 20 दिन ये डाइट फॉलो करना कि आपको अंजीर चने मूंग और स्वयविन के बीज और सुबह जब दूद्ध पीते हो तो से कम से कम दो अंजीर ज्यादा से ज्यादा तीन या चाल ले सक लोगर नहीं है आप देखना अपकी दिरे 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 शिन पोल का दर्द गाइब हो जाएगा दोस्तों और बक्री का दूद मिल से के तो बक्री का दूद जरूर पीना नहीं तो कोई बी दूद पीओ साथ में गर अंड़ खाते हो तो अंड़ खा सकते हो बाकि से उनु ब चाहिए पीना चाहिए तो कई लोग क्या करते हैं फिजिकल एक साइज बहुत चाहिए रहादा करते हैं उसके बाद में खाते पीते नहीं वेट कम करने तक रहर हो जाए मतलब आपके जान नहीं रहेगा एनर्जी नहीं रहेगा बिलकुल चमडी सुष्ट हो तो मलब भी करने हां ठाइट प्लान थोड़ा सही रूप से करना क्रना क्या शुबह अधर बढ़ी से लूँ बढ़ी कर दो फरका खाना नॉर्मल लो और मीप खाना थोड़ा कम कर दो तो आगर उससे या पको डायट प्लान रखना तकि आपका वेट देरे-देरे कम होगा साथ में क्या करना जब भी आप फिजिकल एक्साइज करो कोई भी या एक्साइज चेस्ट के एक्साइज कोई एक्साइज करो उसके दोरान आपको निम्बू पानी पीते रहना सुबह सुबह आपको देखिए आपका 10-12 दिन या 15 दिन के अंदर क अब बता दोगे मेरेको कमेंट बोक्स में जरूर आके वापस जब आपका हो जाए तो अब अब बतान निम्बू पानी बनाना है एक बोटल निमबू पानी एक बीड़की बना सकते हो उसको जैसे रंणिंग करने के बाद में पीलो दो गूंट उसके दो राइट मतलब एक कमोंगा आपको खाना चोड़ने की जुरूत नहीं होती अब मैं आप बात कुनूर डिपार्मेंटली जो एक्जाम होते हैं उन में फिजिकल एक्षाइज में क्या होता है तो दोस्तों बता दू सेम फिजिकल एक्षाइज नहीं होता उसमें डिफिनेंट होता है 16 मिटर की रन हाई जंप होता दोस्तों मतलब अब जब एक्षाइज बारा फिट लोंग जिंप होता है तो डिपार्मेंटली एक्षाइज होते हैं उसमें फिजिकल ऐसे होता दोस्तों वह वापस दोरा दूं आपको अगर नहीं पता है तो एक बार और बर आ रहा हूं कि 16 मिटर रनिंग टाइम छे मिनट शोड़ा समेंटर रनिंग के लिए आर्मी में आपको कम मिलता है इधर चाह मिनट मिलता है साथ में हाइज जब 120 से मी अब बता यहां क्या सपास होगा मेरे 120 से मी और लोंग जंप 12 फिट तो यह होता है उसके बाद में फिजिकल पास करने के बाद में आप इससे समन्दित मैंने वीडियो बना रहे हैं आप जाके मेरे चैनल पर देख सकते हूं जेह हैं दोस्तों